हेलो स्टुडेंट्स मैं अभय कुमार्ट इस वीडियो में क्लास 12 फिजिक्स के चैप्टर 10 तरंग प्रकास की वेव अप्टिक्स के पार्थ्री को डिस्कस करने जा रहा हूँ जिसका टॉपिक है यंका दिवच्छिद्र परियोग एवं फ्रिंच और आई के बेंजक बीटा इसकल टू लेमडा कैपिटल डी अपॉन टू डी राप्ट करना और यह 12 क्लास के के लिए डिफ्रेंट बोर्ट्स डिफ्रेंट अस्टेट बोर्ट्स एवं CBAC बोर्ट्स के लिए भी बहुती महत्पुर्ण टॉपिक है जो लॉंग कोश्चन के रूप में अक्सर पूछा जाता है सबसे पहले यंग का डिव स्लिट परियोग के बारे में लेकिन इस पर जो प्रस्ण पूछा जाता है लॉंग कोश्चन डिफ्रेंट बोर्ट्स एग्जामनेशन में डिफ्रेंट अस्टेट पोर्ट्स एम CBAC बोर्ट एग्जामनेशन में वह यंग का डिव स्लिट परियोग के अधार पर फ्रिंच योड़ाई का बेंजक प्राप करें तो इसमें में जो अब्यक्टिव है हमारा वह फ्रिंच योड़ाई का बेंजक प्राप करना विक्टाइज गल्टू लेंडा वाई डी वाई टू डी लेकिन यह बेंजक यंग का डिव छित्र परियोग के द्वारा ही राप किया आजा सकता है उसकी प्राइवूग विवस्था के द्वारा यंग ने अठार सो एक इसुई में हाईगन का दिवतियक तरंक्या सिधान्त को आधार मानकर बेतिकरन की घटना का सफल व्याक्या किया तथा प्रकास के तरंक्स सिधान्त की पुष्टी की यंग का दिव छित्र परियोग प्रकास के तरंक्स सिधान्त की पुष्टी करता है यंग की प्रयाईव व्यस्था को चित्र एक में दरसाया गया है जिसमें की एल एक पर्दा है जिसमें एक पीन होल है एक चित्र है रिखा चित्र एस जिसको एक वर्णी प्रकास्ट रोत के द्वारा प्रकासित किया जाता है एक वड़नी प्रकास रोट जैसे sodium वैपर authentication रोट है उसके द्वारा इस रिखा चिद्र एस परदा एल में बने चिद्र को एसको प्रकासित किया जाता है एक वड़नी प्रकास रोट से और इससे उपन जो तरिंग काएं होगी यह प्राक्ष्मिक स्रोट है तो प्रास्मिक तरंग का हैं इससे उत्पन होकर के आगे बढ़ेंगे इथर माध्यम में और यहाँ पर जो ठोस वक्र है solid curve यह तरंग के assist को बतलाता है क्रेश्ट को बतलाता है जबकि यहाँ पर जो dotted circle है dotted circle है यह dotted square है वह बिनदुवत जो वक्र है यह यह तरंग के घर्थ को क्रेश्ट को बतलाता है तरंगिका के BEVELS के aesthetics को बतलाता है dotted curve और जब रेखắt चितरेस को प्रकास एक बड़ी प्रकास्टों से प्रकासित किया जाता है तो इससे उत्पन तरंगा गोलाकार को और यहां चैजिद्स से कुछ तुरी परिस्थित है एक अंद्य पर्दा है दूसरा पर्दा कैप्टल एम है उसमें दो छित्र बने हैं S1, S2 जो की रिखाची द्रेस जो परदा एल में बना हुआ जो की मैंने पिछले पार्ट में डिसकस किया था तो S1 और S2 दोनों जब त्रंगागर जाकर आप्तित होता है एस से उत्पन तरंगागर बेलनाकार तरंगागर जब परदायम में बने हुए दो छित्र जो एस से समान्दूरी पर होते हैं यहां से रिखाची देश से उत्पन तरंगागर आगे गमन करके माध्यम में इतर माध्यम में आगे गमन करके एस वन एश्टू पर जाकर आप्तित हुआ है दोनों रिखाची द्रों पर जोकी परदा एम में बने हुए हैं तो एस वन एश्टू भी दिवत्यक स्वूत का काज करेंगे और इनसे भी अब दिवत्यक तरंग काएं उत्पन होंगी ज्युक्त के तरंग का उत्पन होकर आइगन के तरंग सिधान के उत्पन होकर आगे बढ़ेंगी और एम तथा एन एक तीसरा परदा एन है इसके बीज के चेत्र में प्रकास तरंगी का हैं आपस मैं ध्यार उपित होंगी क्योंकि S1, S2 दोनों एकी स्रोत S से रिखाचेतर S से उत्पन हुआ है एकी स्रोत S से उत्पन दोनो S1, S2 दोने स्रोत हैं तो इसलिए S1 तथा S2 दोनों कला संबर स्रोत के समान कार्ज करेंगे और वैसी स्थिति में ये दोनों कलासंबर स्रोष से उठपन तरनिकाएं जब माध्यम में अध्यारूपित होती हैं समान कलाओं में और विप्रित कलाओं में तो उसके कारण परदायन पर एकांतर कर्म में चमकीली उमकाली धारियां इसलेज़ की नगति कारण परदा के इन परदा है तीसरा थौड does क्रिन उसके ओविंदू पर बिचार किया जाए जो की center है उसका ओ बिंदू पर दोनों कला संबर्थ स्रोतों दोनों रिखा चित्रों S1 ए में स्टू अर्थाद दोनों कला संबर्थ च्रोत जो की एकी स्रोतेश से उर्पन हुई है और इससे उर्पन प्रकास तरंगे ओ बिंदू पर चुकि S1 से ओ की मध्य बिन्दू ओपर सेंटर ओपर समान कला में ध्यार उपित होंगी और उसके कारण परदा एन का मध्य बिन्दू ओपर समान कला में ध्यार उपित होने से रचनात्मक पेटी करन होगा और ओबिन्दू हमेशा ओबिन्दू हमेशा ओबिन्दू पर हमेशा दिप फ्रिंज चमकीली धारी दिप्त फ्रिंज प्राप्त होगी, तो ओ बिंदू center of brightness होगा, मनले ओ बिंदू पर चमकीली फ्रिंज, चमकीली धारी उपस्तित होगी, और ओ बिंदू के उपर तथा नीचे, एक आंतर करंग में वह बिंदू के फिर उपर काली धारी फिर इसके नीचे काली फिर चंकीली फिर काली फिर चंकीली इस धंक से एक आंतर करंग में अनेक चंकीली काली रिखाएं प्राप्त होंगी परदा एन पर जिसे ब्यतिकरन प्रतिरूप इंटर्फिरेंस पैटर्न कहा जाता है तो वो बिंदू का स्थान निश्चित हो गया परदा का मद्ध बिंदू ओपर हमेशा चंकीली धारी दिप्ट फिंज ही उहां पर उपस्थित होंगी दिप्ट फिंज का ही निर्मान होगा वो बिंदू पर चुकि क्या दिप्ट करने के लिए परदा का दोनों अभासी शुतू के बिंदू पर हमेशा चंकीली धारी होगी अब फिंज चोड़ाई का बिंजक प्राप्ट करने के लिए पर्दा का दोनों आभासी स्रोतों S1 और S2 के बीच की दूरी को 2D सपोज किया जाता है माना जाता है इसे स्मॉल डी भी माना जा सकता है तो उस स्थिति में S1 से और S2 से S1 से से सेंटर है सी S1 S2 के ब बिंदू S Center है तो अगर D दोनों रिकाता की वीच की दूरी या दोनों आभासी तो दूरी अगर D मानी जाती है तो S1 से से सेंटर की दूरी दूरी dx हो जाएगा और से से S2 से से déjà दूरी दूरी भी b स्बाइब करते सब्सक्राइब D ही होगा, इस प्रकार S1, S2 के बीच की दूरी, दोनो अभासिक चित्रों की बीच की दूरी, या दोनो अभासिक चित्रों की बीच की दूरी, या दोनो अभासिक स्रोतों या दोनो कला संबर स्रोतों की बीच की दूरी, हम यहाँ पर 2D, यहाँ सपोज किया जाता है, दोनो रेखाचित्रों की बीच की दूरी 2D या दोनों कलासंबर सुरतों की दूरी 2D और दोनों रेखाचित्रों या दोनों कलासंबर सुरतों के तल से परदा N की दूरी capital D माना जाता है और चुकि M पर्दा M और पर्दा N एक दूसरे के समनांतर है तो दोनों की बीच कहीं भी दूरी S1 से M1 की दूरी, S2 से M2 की दूरी या दोनों के बीच का center C से S1, S2 का बीच का केंदर, S1, S2 के बीच C है, C से O की दूरी, C से पर्दे के केंदर की दूरी, पर्दा N के केंदर की दूरी, वो अभी उतना ही होगा, D होगा, S1 से, रिखाचित S1 के केंदर से M1 की दूरी, S1, M1 एहां perpendicular drone करते हैं, लंब डाला जाता है पर्दा N पर, S2, M2, S2 से S2, M2, इस प्रकार S1, M1 दूरी, D D, S2, M2 दूरी, D, और दोनों, अभासी सोतों, S1, S2, दोनों, कलासंबर सोतों, जो की एकी सोत, S से उत्पन हुआ है, रिखाचित रेस को, एक वर्णी प्रकास रोज से प्रकासित करने पर, तो इनके दोनों के वीच के दूरी, 2D है, तो सपोच करते हैं, माना की, माना की, तो इस परकार, यंग का 2C4 परयोग दौरा बेतिकरन की घटना की सफल व्यक्षा किया गया, यंग के दौरा, थो मसंग के दौरा, जो इंगलाईन के बाज्यानी थे, और 1400 एक सुई में, और यह परयोग, यंग का 2C4 परयोग, प्रकास के तरंग सिधान्थ की पुष्टी क दीवचित्र प्रयोंगे माना कि दोनुरी दोनों रेखा चित्रों से तल से परदा की दूरी मतलब S1 से M1 की दूरी या S2 से M2 की दूरी वह S1 M1 दोनों रिखाचिद्रों के तल से परदे की दूरी S1 M1 या S2 M2 उसको Capital D माना जाता है और इसी के फ्रिंच और आई का भिंजक भी इसी टर्म में लाना है Capital D के रूप में और 2D के रूप में और लेमडा प्रकास की तरंग लंबाई है जो एक वर्णी प्रकास से रिखाचिद्रेश को प्रकासित किया गया है तो उसकी तरंग लंबाई उससे उत्पन प्रकास की तरंग लंबाई लेमडा है तो S1 M1 is equal to S2 M2 is equal to D अब हमने देखा कि परदा N का मध्यविंदू O पर का स्थान तो निश्यत है कि वहाँ पर दिप्ट धारी ही उत्पन होगी चम्कीली धारी ही उत्पन होगी ये तो मैंने बतलाया लेकिन P बिच्थान निधारीत नहीं है P बिच्थान अब माना जाता है कि परदायन का केंदर O से X दूरी पर इस्थित बिंदू P है यहां का स्थान अभी फिक्स नहीं है P बिंदू पर दिप्त धारी उपस्तित होगी या उत्पन होगी या काली धारी उत्पन होगी काली लकीने उत्पन होगी या चमकिली धारी उत्पन होगी धारी उत्पन होगी यह अभी मालूम नहीं है और वो हमालूम किया जा सकता है और वह निर्भर करेगा कि S1 से P का जो दूरी है S1P और फिर S2 से P का डिस्टन्स S2 से P को S2 से P का डिस्टन्स इसे भी मिलाया जाता है S2 से P को S2 से P को मिला दिया जाए S2 से P को मिलाया गया तो S1 से P का डिस्टन्स और S2 से P का डिस्टन्स दोनों का बीच का distance equal नहीं होगा S1 P और S2 P दोनो distance equal नहीं होगा इसलिए नहीं होगा कि S1 P point S1 जो रिखाचित S1 है उसके close है ज्यादा निकट है जबकि S2 जो रिखाचित है दूसरा रिखाचित S2 यह S1 के नीचे है और P से अधिक दोरी पर है तो वैसी स्थिति में दोनों के बीच में दोनों light ray मने S1 तथा इस्टू से जो produce होने वाली प्रकास तरंगे होगी प्रकास तरंगे का होगी उनके बीच light waves के बीच में पात कांतर होगा पठांतर होगा और वह पठांतर निकाला जा सकता है तब S1 से यहां पर हम normal drone करदेंगे अगर हम normal drone करदें है पर मानलिया कि यह normal है S1 से N1 तो यह S1 N1 अगर normal drone करदें हम S1 से तो उस situation में N1 के बाद का distance N1 से P का distance और S1 से P का distance तो equal होगा लेकिन इतना अधिक distance होगा कौन S2 N distance वह अधिक distance होगा यहां इंगिल अगर ठीटा माल लिया जा यहां पर तो s2n is equal to d sin theta हो जाएगा 2d sin theta 2d sin theta अगर s1 s2 के विच की दोड़ी d माना जाता तो s2n जो यही part difference हो गया part difference हो गया s2p minus s1p और यह extra distance s2n n2 n के बाद b point का distance और s1 से p का distance दोनों equal है लेकिन इतना distance ज्यादा करना परेगाता है s2 से कला संबर स्रोथ या रिखाची देश्टू से रिखाची देश्टू से उत्पन जो की दिवत्यक स्रोथ का काज करेगा या बिंदू इससे उत्पन प्रकास तरंगी का को s2n अधिक distance कभर करना होगा उस distance को हमें मालूम करना होगा अगर वह distance हम मालूम कर लेते हैं तो वैसी इस्तिती में हमें p बिंदू पर्दा का n का p बिंदू चमकीली fringe का केंदर होगा या काली fringe का केंदर होगा bright fringe p बिंदू पर प्राप्थ होगा या dark fringe प्राप्थ होगा तो उन दोनों S1 और S2 से उत्पन होने वाले प्रकास तरंगिकाओं के बीच पठांतर से पार्ट डिफ्रेंस से बालूम हो जाएगा तो पार्ट डिफ्रेंस अगर ये S1, S2 के बीच दिसेंस D रहता तो S2N हो जाता येंगी लेहाँ ठीटा चुकि यहाँ से भी इसले ये लाइट रहे यहाँ से और येंटरल डायक्शन से ठीटा कूंस से ठीटा कूंस से डिफ्रेक्ट हो करके ठीटा कूंस पर ये जा करके P बिंदू P पॉइंट पर मिलेंगी S1 P रास्ते पर और येहाँ भी S2P भी और येंटर से कुछ हैंगिल पर लंब हो जाता तो सिस्ष्टी में एस्टु एन यो पाह डिफ्रेंस रचनात्मक वैतिकरन और विनासी वैतिकरन का कंडिशन मालूप करते हैं उसके बाद तो S1 M1 is equal to S2 M2, दोनों रेखा चिद्रों के तल से परदा N की दूरी, वह capital D हो गई, इसे सपोज किया गया, अब ना हूँ, यहां से अब परदा के किंद्र से O से P बिंदू, परदा परिस्थित बिंदू, एकंदे बिंदू P है, O बिंदू का तरस्थान मालूम हो गया कि O बिंदू पर चमकीली फ्रिंज, चमकीली धारी उपस्तित होगी, लेकिन P बिंदू पर चमकीली धारी उपस्तित होगी, या काली धारी उपस्तित होगी, यह अभी तक मालूम नहीं है, कोई लग कोई फ्रिंज तो होगी, समान कला में धार उपित होगी, तो चमकीली फ्रि और S2 से उत्पन तरंग P पर पहुंचा दियुतियक तरंग का तो वे आपस में ध्यारुपीत होंगी तो उसके बाद तो पठांतर अगर मालूम कर लेता है उसके बाद रसनात्रम परतिकर्ण की सथ पठांतर इसकल टू पठांतर इसकल टू लेंड़ावाई टू का अगर एक्स्टा डिस्टेंस से एश्टू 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 एश यहां पर माना, वो P is equal to X, अब हमें पठांतर मालूम करना है, तो यह राइट एंगिल हो गया, समकॉन तिर्भूज, S1, M1, P1 में, सबसे पहले, S1, P मालूम कर लें, उसके बाद S2, P मालूम कर लें, और ऐसे फिगर की जुमेट्री से, ऐसे भी, S2, N1, यह 2D sin theta, ऐसे मालू समकॉन तिर्भूज, समकॉन तिर्भूज, S1, M1, P में, distance S1 हमें मालूम करना है, तो S1, P2, S1, P2, यह कर्ण हो गया, कर्ण स्क्वाइर, is equal to, लंब स्क्वाइर, M1, P2, plus अधार स्क्वाइर, S1, M1, स्क्वाइर, पाइथागोरस्थियोर्म का यूज़ करेंगे, S1, M1, P1 में, कर्ण स्क्वाइर, that is, S1, P2, is equal to, लंब स्क्वाइर, प्लस, आधार स्क्वाइर, S1, S1, M1, स्क्वाइर, प्लस, M1, P2, अब S1, M1, यहाँ, D है, दोनों रिखाचिद्रों के तल से, या रिखाचिद्र S1 से, परदा की दूरी, यह D, capital D, स्क्वाइर होगे, और M1, P, अब देखें हाँ, किंद्र O से, परदा एन के कंद्र O से, P बिंदू की दूरी X है, लेकिन O से M1 की दूरी D है, क्योंकि S1, S2 की दूरी 2D है, इसलिए C, center से, इसके center से M1 की दूरी, C से S1 की दूरी D है, इसलिए O से, परदा के किन्दों से M1 की दूरी भी D होगी फिरों से M2 की दूरी भी D होगी चुकि C से S2 की दूरी D है पुल मिलाकर D पलस 2D S1 S2 की बीच की दूरी तो यहाँ पर M1 P M1 P is equal to हो जाएगा O P minus O M1 मतलम X minus D M1 P is equal to X minus D O से P का distance X है O से M1 का distance D है X minus D square अब यहाँ पर D square इसमें common कर लेते हैं तो D square इसमें 1st term 1 हो जाएगा लेकिन 2nd term में D square नहीं है इसलिए D square से इसमें divide करना होगा X minus D square upon capital D square therefore S1 P is equal to S1 P अब मालूम हो जाएगा root अंदर हो जाएगा right hand side में D square का square root D और यहाँ पर 1 plus X minus D square upon D square इसका root यहाँ पर root को रखाया सकता है लेकिन root के बदले में root का मतलब power होता है 1 by 2 power हम यूज़ कर रहे हैं इसलिए कि binomial expansion का यूज़ किया जा सके X minus D square upon capital D square power 1 by 2 root के जगा 1 by 2 D square का square root capital D हो गया तो अब हमें यह मालूम हो गया D यहाँ पर पाई था को यह binomial theorem का यूज़ करेंगे 1 plus X का power N N के जगा 1 by 2 है 1 by 2 का मतलब root square root 1 by 2 यहाँ multiply हो जाएगा इस term X minus D square upon D square के पहले तो 1 by 2 से यहाँ X के जगा यह term है X minus D square upon D square तो 1 by 2 multiplied by X minus X minus D square D square upon capital D square तो यह S1 P मालूम हो गया यह S1 P मालूम हो गया हमे दिस से जीक फ्येसर नमबर 1 अब इसी रहंग से S2 से P की दूरी रेखा चिदर S2 के के चेंदर से जो कि दित्यक स्रोट का कार्ज करेगा उससे P बिंदू की दूरी अब S2 से उत्पन होने वाली तरंग P बिंदू पर पहुंची तो दूरी ताय किया S2 P यह मालूम कर ले और part difference हो जाएगा जो कि S2 P distance ज्यादा है S2 P minus S1 P और जो कि ओवर part difference इतना S2 N के बराबर extra distance कभर करना पड़ेगा S2 से उत्पन S2 दित्यक स्रोट से उत्पन यार एकाची से उत्पन दित्यक प्रकास तरंगीका को तो S1 P मालूम हो गया D 1 plus 1 plus 1 by 2 2 X minus D square by D square और यहाँ binomial एक्सपेंसर दिवपद बिस्तार का हमने यूज किया 1 plus X का power N is equal to 1 plus NX N के जगा हाफ है हाफ multiply हो गया इस term X minus D square upon D square के पहले यह हाफ multiply कर दिये 1 plus 1 D under bracket D bracket के बाहर है under bracket 1 plus 1 by 2 X minus D square upon D square और इसी दांग से अब right angle triangle हम S2 M2P का अगर यूज करें तो S2P square पाइथागोरस थियोर्म फिर इस करते है S2P square करने square is equal to M2P square लंब square plus Aadhar square S2M2 square तो इससे हम अब लेकिन यहाँ पर जो distance है M2P M2P distance हो गया X plus D center से चुकी P का distance X था जहाँ पर जहाँ पर चमकी लिए का निर्मान होना है P बिन्दू पर बेतिकरण की घटना को देखना है तो M2 से P का distance X plus D हो जाएगा मतलब X O से P का distance O से M2 का distance D तो यह रियल्ट हो जाएगा S2P is equal to इसी रंग से D1 plus 1 by 2 into X plus D हो जाएगा X plus D M2P distance X plus D square by D capital D square बाकी टर्म होई होगा क्यों यहाँ पर X plus D हो जाएगा अब उसके बाद S2P minus S1P का difference निकाल लेंगे तो पठंतर मालूम हो जाएगा part difference अब समकोन तिर्भुज S2M2P में in right angle S2M2P S2P square is equal to S2M2Square plus S2P square S2M2Square तो उतना ही है capital D ही होगा लेकिन M2P अब हो जाएगा O से P का distance X है और O से M2 का distance D है X plus D का square तो S1P में हमने जो मालूम किया D under bracket 1 plus 1 by 2 into X minus D square upon D square तो इसमें S2P हो जाएगा D under bracket 1 plus 1 by D multiplied by X plus D square यहाँ X plus D हो जाएगा चुकि M2P distance X plus D हो गया O से P का distance O P plus O M2 that is X plus D तो इसी प्रकार अब हम राइट अंगल अंगल सम्कौन तर्भोज S2 M2P में सम्कौन तर्भोज अब सम्कौन तर्भोज S2 इसी प्रकार से सम्कौन तर्भोज सम्कौन तर्भोज S2 S2 M2P S2 M2P S2 M2P में हम मालूम कर सकते हैं S2 S2P square is equal to S2 M2 square plus N2P square उसे मैं equation 1 के help से डायेट ट्लिक देता हूं S2P equals to D1 plus 1 by 2 multiplied by X plus D square upon capital D square S2P भी मालूम हो गया है अब equation 2 माल लेता है अब दोनों तरंगों S1 और S2 से उत्पन होने वाले दिवतियत तरंगी काउं के बीच का पठांतर तो चुकि S2P distance ज़्यादा है S2P minus S2P minus S1P हमें करना होगा S2P minus S1P तो नाव पठांतर दोनों तरंगों के बीच में दोनों दिवतियत तरंगी काउं के बीच में S1 तथा S2 दिवतियत सोतों या दो कला समद सोतों S1 और में S2 से उत्पन प्रकास तरंगी काउं के बीच में पठांतर तो पठांतर हो जाएगा पठांतर डेल्टा दोनों प्रकास्तरंगी काओं के बीच में पठांतर जिसको डेल्टा एक ग्रीक लेटर है डेल्टा ग्रीक संकेत डेल्टा है उनानी संकेत है डेल्टा इसकोल टो पठांतर S2P माइनस S1P अब दोनों का डिफ्रेंस ले लिया जाएगा S2P भी मालूम है D 1 प्लस 1 प्लस 1 बाइ 2 S2P डिफ्रेंस ज्यादा है इसको पहले लिख्यांगे X प्लस D स्क्वाइर अपॉन कैपिटल D स्क्वाइर माइनस S1P इस हैर और D इसमें भी है D को कमन सीधे कर देते हैं बाहर दोनों में कमन हो जाएगा S2P माइनस S1P में भी तो 1 और चुकी आगे माइनस है यहां डेकेट तो यह भी माइनस हो जाएगा आगे चुकी माइनस है S2P माइनस S1P तो माइनस D चुकी कमन ले चुके हैं बाहर में दोनों टर्म में है दोनों S2P और S1P में भी तो आगे माइनस है तो यहां पर plus term है, to plus minus minus हो जाएगा, 1 by 2 into x minus d square upon capital d square यहाँ से plus 1 minus 1 cancel हो गया, 1 by 2 d square, यहाँ भी 1 by 2 d square minus, बीच में minus term है therefore delta पठांतर H2P-S1P जो की डेल्टा है H2P-S1P जो की पठांतर डेल्टा है is equal to capital D upon 2D square बाहर कर लेता है denominator से दोनों term में है 2D square बाहर कर लिया गया इसमें बचा X plus D square minus X plus D square minus X minus capital D square D से D square cancel हो गया ये बचा 1 by 2D X plus D square X square plus 2XD plus D square और ये भी फिर X square plus 2XD A plus B का होल स्कॉयर के फॉर में है plus D square minus X square minus 2AB 2XD 2AB होता है A के जगा X है B के जगा D है minus 2XD लेकिन आगे में minus है इसलिए हाँ पर plus हो जाएगा 2XD और बीच में plus D square होता है plus B square तो B के जगा D है लेकिन आगे में minus है तो minus D square minus D square plus D square minus D square cancel plus X square minus X square cancel तो इस प्रकार पठांतर डेल्टा S2P minus S1P दोनो S1 तर था S2 से उत्पंतर रिंकाओं के बीच में therefore S2P minus S1P is equal to result आया पठांतर का 2XD plus 2XD that is 4XD 4XD upon 2D 2 से 4 cancel होकर के यहाँ 2 हो गया यहाँ पर 2 that is 2XD by D यही पठांतर के लिए expression आया 2XD S2P minus S1P is equal to delta delta is equal to 2XD by D this is equation number 2 अब इसी पठांतर पर निर्भग करेगा रजनात्मोप्यतिकरण यह बिनास्य व्यतिकरण रजनात्मोप्यतिकरण होगा P बिंदो पर तरिंकाएं S1S2 से उत्पंप्रकास तरिंकाएं समान कलाओं में ध्यारोपित होगी तो P बिंदो पर आरी या चमकिली फ्रिंज दिखलाई देगी लेकिन S1S2 से उत्पंप्रकास तरिंकाएं अर पी बिंदो पर भी पीत कंलाओं में ध्यारोपित होगी तो P बिंदो पर काली फ्रिंज काली धारी उपस्तित होगी तो इस प्रकार हमें पठांतर मालूम हो गया एस वन टी टू एश डी अपॉन टैप्टल डी अब रशनात्म प्वितिकर्ण के लिए प्रकास प्रकास प्रियोग में तो उसकी तरण लंबाई है तो रशनात्म प्रितिकर्ण के लिए पी बिंदू पर चंकिली फिंज के लिए तो अब पी बिंदू पर फ्रिंज चोड़ाई हमें बालूम करना है तो अब पी बिंदू पर फर्स्ट सिच्वेशन होगा पी बिंदू पर पी बिंदू पर चंकिली धारी या चंकिली फिंज चमकिली धारी या फ्रिंज प्राफ करने के लिए या चमकिले फ्रिंज प्राफ करने के लिए फ्रिंज लकीडे, प्राप करने के लिए, चमकीले फिंज के लिए, यहां पठाम्तर चमकीले फिंज का कंडिसन होता है राइस नाथनमक्रथिकर्म का सर्की सर्थ delta is equal to 2n into lambda by 2 बेवलेंथ पर्कास की तरंगलंबाई का आधा हाफ तरंगलंबाई का हाफ का आधा का समगुनज होना चाहिए तब जाकरके P बिंदू पर रचनात्मक वेति करण होगा P बिंदू पर चमकीली धारी उपस्तित होंगी प्रकास तरंगे समान कलाओं में धार उपित होंगी दोनों प्रकास पूर्ट शुरुपन तो पी बिन्दू पर चमकीली धारी या चमकीली फ्रिंज के लिए हमारा कंडीशन है पठांतर रचनात्मप्रती करन की सर्थ अर्था रचनात्मप्रती कंस्ट्रक्टिव इंटर्फ प्लाई करने पर सम संख्या मिलेगी सम गुनज होगा यहां इनका मान वान टू थ्री ऐसे हो सकता है तो डेल्टा इसकल टो इतना 2N इन्टू लेमड़ा वाई टो यह रचनात्मक वैटिक रंद की सर्थ है पर्दा के पी बिन्दू पल्ग चमकीली धारी या चमकीली फ्रिंच प्राप्त करने की सर्थ हो गया डेल्टा इसकल टो टो इन्टू यहां पर आया है 2xd upon 2xd upon capital D is equal to 2n lambda by 2 यहाँ s2p minus s1p is equal to delta है now delta is equal to 2x delta is equal to 2xd upon capital D in equation 1 now 2xd upon capital D is equal to 2n plus 2n into lambda by 2 that is n lambda simply इसको n lambda लिखा जा सकता है 2 to cancel हो जागा n lambda therefore x, x का मतलब है यहाँ चमकिली fringe के लिए है तो मतलब center से x जो है center का position तो चमकिली fringe था O बिंदू पर तो चमकिली fringe था चूकि S1, S2 से उत्पन प्रकास तरंगे तरंगी का हैं, जो तरंगी का हैं P बिंदू चमकिली धारी का केंद्र होगा चमकिली धारी महा उत्पन होगी रस्नात्मर्प्रितिकर्ण होगा तो वहां से केंदर से कोई P बिंदू n में चमकिले fringe की दूरी n में चमकिले धारी की दूरी तो उसके लिए xn के अंदर से वो से न वे चम के लिए फिंज की दोरी के लिए XN लिखेंगे, X is equal to XN X equal to, यहां से X को eliminate करेंगे, XN, X is equal to N lambda N lambda D upon 2D 2D This is equation number 3 अब हमको fringe औराई मालू करना है fringe width, fringe width क्या है दो लगातार चम के लिए या दो लगातार काले fringe की वीच की दोरी 2 लगातार dip lending या 2 लगातार अदिपत धारियों की वीच की दोरी को fringe width कहा जाता है यहां पर अगला fringe वीच वीच के लिए केंदर से N kita चम के लिए fringe की दोरी तो मालूम हो गया लेकिन अब उसके आगे एक n प्लस 1 वा अगर मालूम कर लेते हैं अगर दोनों का डिफ्रेंस ले ले लें x n प्लस 1 केंदर से ही और फिर उसके पहले वाला एक x n तो दोनों का अंतर से दोनों का जो अंतर होगा वह चमकीले फिंच के लिए फिंच वड़ाई होगा और सी का विजख हमें अप्टेंग भी करना है चमकीले या दो लगातार काले चमकीले फिंचों की दूरी क्यों पठांतर में अंतर हो जाएगा कंडिशन का बाकी सब कुछ हो ही है तो x is equal to x n का मतलब है पर्दे के केंदर से n में चमकीले फिंच की बिच की दूरी n लेमडा d y n लेमडा कैपिटल ली वाई 2 d अब हमें मालूम करते है x n o n प्लस 1 मतलब पर्दा के केंदर से उसके अगला अगला n o जो है मालिया की n o अगर 10th है n is equal to 10 है तो n प्लस 1 11th हो जाएगा तो 11 फिंच की बिच की दूरी कितनी होगी वह हमको मालूम कर सकते है मारे ग्यांपुल के तौर पर x n प्लस 1 is equal to n के जगा यहां पर n प्लस 1 कर देंगे lambda d upon 2d and this is equation number 4 अब हमको फिंच ओडाई मालूम हो गया होने जा रहा है हाँ चमकिले फिंच के लिए फिंच ओडाई beta is equal to symbol चमकिले फिंच ओडाई का बिटा यहाँ capital x उपर बार होता है capital x ओभर बार तो यहाँ फिंच ओडाई हो गई x n प्लस 1 वाने के अन्दस्ते यहाँ चमकिले फिंच की दूरी के लिए x n है तीन में और उसका आगे का एक ज्यादा एक अधिक चमकिले फिंच की दूरी वो x n प्लस 1 है तो दोनों के विच का जो अन्तर होगा x n प्लस 1 माइनस section वो फिंच ओडाई हो गया beta से दिनोट करेंगे x n प्लस 1 माइनस section is equal to यह बीटा हो जागा फिंच ओडाई और n प्लस 1 है n प्लस 1 n प्लस 1 lambda d upon 2d minus x n is equal to n lambda n lambda d by 2d तो यह मालूम हो गया x n प्लस अभी यह क्या हो गया चमकिले फिंच की लिए दो लगातार चमकिले फिंच की विच की दूरी हो गया तो एक center से परदा n के के अंदर से center से n में चमकिले फिंच की दूरी x n है और उसके एक आगे का x n प्लस 1 तो दोनों के बीच का अंतर एही x n प्लस 1 minus x n एही फिंच ओडाई का बेंजब होगा जो की चमकिले फिंच की लिए होगा और उसी रहंसे हम काले फिंचों के लिए फिंच ओडाई प्राप कर सकता है केवाल condition में तो आंतर होगा यहां पर आंतर हो जाएगा 2 x d y d 2 n प्लस 1 lambda y 2 का समगुनज होगा या विसमगुनज होगा 2 n में x से जोड़ एक एक एड कर देंगे या एक घटा लेंगे माइनस कर देंगे तो दोनो इस्तितियों में विसमगुनज हो जाएगा lambda y 2 का odd multiple 2 n प्लस 1 और 2 n माइनस 1 लेना होगा अब x n प्लस 1 माइनस section अब फिंच ओडाई होगा दो लगा था चमकिले फिंचों के लिए फिंच ओडाई हो गया x n प्लस 1 माइनस section इसको फिंच ओडाई लिखेंगे हम चमकिले फिंचों के लिए फिंच ओडाई बीटा चमकिले फिंचों के लिए हो गया बीटा is equal to अब दोनों का difference lambda d by 2d common हो गया lambda d by 2d common तो bracket में बचेगा n प्लस 1 माइनस n n से n कैंसिल हो गया तो क्यों lambda d by 2d lambda d upon 2d और यही बेंजग हो गया फिंच ओडाई के लिए चमकिले फिंचों के लिए फिंच ओडाई का बेंजग हो गया इक्वेशन नमर 5 यही मालूम करना था हम है बीटा is equal to बोर्ड पर उपर में लिखा है बीटा is equal to lambda d by capital d lambda capital d by 2d प्राप करना जहाँ d हमने बतलाया दोनों रेखाचिद्रों के तल से परदा d की दूरी है परदा n की दूरी है lambda एक वर्णी प्रकास रोट जिससे रेखाचिद्र प्रात्मिक स्रोट को उसकी त्रनलंबाई है और 2d दो रेखाचिद्रों या दो आभासी स्रोटों के बीच की दूरी है चोकि एक ही स्रोटेस से दोनों स्रोट प्राप किया गया है s1 प्था s2 ये फ्रिंच वराई का विंजक हो गया प्राप्रेस में या गया गया किकलिए पर अधालिट्र अब इसी ढ़ण से पी बिंद्र पर प्रधा पर इस्तित्था प्राप्र ऐसे, बिनची बेतिकरन के लिए तो बिनची बेतिकरन की कंडियसन लगाना होगा तो एसी धखुख से हम फिंच और आई के लिए उसका भी वेंजक प्राप कर सकते हैं lambda d upon 2d ही चमकि काली फिंचों के लिए भी इतना ही वेंजक प्राप कर सकते हैं lambda d upon 2d के ओल कंडिशन में अंतर होगा यह पठांतर तो 2x divided capital d है यहाँ पर n के बदले में 2n plus 1 lambda y2 जैसे हाँ पर कंडिशन था lambda y2 का even multiple था पर part difference तो 2n into lambda y2 था अब 2n के जगा पर 2n minus 1 या 2n plus 1 कर देंगे तो और नमबर देगा तो उससे हमको मालूम हो जागा पठांतर 2x dy capital d चल्ट 2n plus 1 into lambda y2 या 2n minus 1 into lambda y2 अब फिर से x चल्ट 2xn हम eliminate कर लेंगे और फिर xn का value आ गया मतलब केंद्र से n में चमकी ले फिंच की दूरी केंद्र तो ऊपर तो जो चुकि हमको distance ओ ही से देखना ओ से p का distance हमने x माना था तो जो distance होगा हम वह परदा का मद्द बिंदू ओ से ही मालूम करेंगे तो परदे के अगर 2n प्लस 1 lambda या 2n माइनस 1 lambda 82 वेतिकन की सर्थ में 2n प्लस 1 lambda by 2 या 2n माइनस 1 lambda by 2 मतलब lambda by 2 का बिसम को नच और multiple होना चाहिए और फिर वहां पर भी n में चमकी xn मालूम हो जाएगा फिर xn प्लस 1 मालूम कर लेंगे इन के बदले में x प्लस 1 करके ढों का डिफ्रेंस लगातार दो करमागत काली फिर्जों की विस्थी लूरी dark फिर्जें से विस्थी का distance उसने मालूम हो जाएगा और दो लगातार काली फिर्जों की विस्थी लूरी को हम भी फिंच वड़ाई कहते हैं, काली फिंच के लिए फिंच वड़ाई हो जाएगा, तो वहां भी same expression आएगा, उस case में भी, मिनासी वेतिकर्ण के लिए, तो मिनासी वेतिकर्ण होगा, तो पी बिंदू का अस्थान जो होगा, वहां पर, वहां पर, पी बिंदू पर काली धारियां, काली धारी, डिख लाई देगी, जब बिनासी वेतिकर्ण होगा, अंधेरा हो जाएगा, तो कि प्रकास वहां से गायब होगा, इसलिए कि बिनासी वेतिकर्ण काली फिंदू के लिए इतना ही बेंजखम, बठामतर का कंडिशन, चेंज हो जाएगा, और इसी के साथ, यह टॉपिक जैसा समाप करने के समय में ही कह रहा हूं कि यह बिविंद स्टेट वोर्स एक्जाम्रेसंस या पूरे देश में, या किसी भी एक्जाम्रेसं के लिए इंपॉर्टेंट है, इसे पुछा जा सकता है, लोंग कोश्चन में अक्सर इसे पुछा जाता है, तो थैंक यू, बेरी मच्च